हेलो दोस्तों, मैं अशोक आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल Transport Adda पे। तो दोस्तों कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक बड़ी ही चौंकाने वाली खबर। हाँ जी दोस्तों, जब इस खबर को आप सुनेंगे तो आप भी चौंक जाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों खबर यह है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करके जानकारी दी है दोस्तों कि वो सोशल मीडिया से दूर रहना चाहते हैं, सोशल मीडिया को अलविदा कहना चाहते हैं दोस्तों। उन्होंने लिखा है दोस्तों, सोच रहा हूँ सोशल मीडिया से हट जाऊँ मैं, इस बारे में आप सबको सूचित करूंगा। तो ये जो है चौंकाने वाला ट्वीट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से आया है दोस्तों। काफ़ी ही स्ट्रेंज बात ये लग रही है दोस्तों, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी की जो है फ़ैन फॉलोइंग बहुत बहुत ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग है सोशल मीडिया पे। उन्हें सोशल मीडिया की ताकत भी मालूम है। उनका जो है चुनाव के जीतने में काफ़ी अहम रोल सोशल मीडिया ने निभाया था, इसका भी जो है मोदी जी को पता है। बट मोदी जी ने ऐसा क्यों ट्वीट किया, ऐसी डिसीजन क्यों ली, उन्होंने क्यों कहा कि मैं जो है सोशल मीडिया को अलविदा कहना चाहता हूं दोस्तों। तो दोस्तों जानते हैं इस पूरी खबर के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको यह बता देना चाहता हूं दोस्तों, कितनी फ़ैन फॉलोइंग है प्रधानमंत्री जी जी की सोशल मीडिया पे। सबसे पहले ट्विटर पर, ट्विटर पर प्रधानमंत्री जी के जो है पाँच करोड़ तैंतीस लाख फॉलोवर हैं। फेसबुक पर है चार करोड़ पैंतालीस लाख। इंस्टाग्राम के फॉलोवर्स की बात की जाए तो तीन करोड़ बावन लाख और यूट्यूब की अगर बात की जाए तो उनके पैंतालीस लाख सब्सक्राइबर है दोस्तों। तो दोस्तों ऐसी क्या बात हुई कि प्रधानमंत्री जो है अपनी सोशल मीडिया अकाउंट छोड़ना चाहते हैं? दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यही बताना चाहूँगा, मोदी इंसान ही नहीं है बल्कि इंसान के रूप में भगवान है, जिन्होंने जोड़ना सीखा है ना कि तोड़ना। उन्होंने दोस्तों गांव और शहरों को सड़कों से जोड़ा है। देश में जो गांव बिजली से वंचित थे उनको जो है बिजली से जोड़ा है। मजदूर और किसानों को सीधे सरकार से जोड़ा है दोस्तों, और सभी नागरिकों को जो है उन्होंने सरकार से जोड़ा है। फर्जी नाम पर जिनके जो है आधार कार्ड, वोटर कार्ड या राशन कार्ड थे, जो फ़ायदा उठा रहे थे, उनका जो है जो गरीबों का पैसा खा रहे थे, उन लोगों को तोड़ा है दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। तो दोस्तों नरेंद्र मोदी जी जो है जोड़ने का काम करते हैं। दूसरा दूसरा गरीबों की जो है दी जाने वाली मदद, जिसको काफ़ी कर्मचारी दोस्तों दलालों और गरीबों तक जो है नहीं, जो दलाल थे गरीबों तक नहीं पहुंचने देते थे, उन गरीबों को जो है डायरेक्ट बैंक अकाउंट से जोड़ा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। राम मंदिर का फैसला करके भक्तों को श्री राम जी से जोड़ा है नरेंद्र मोदी जी ने। धारा 370 को ख़त्म करके जम्मू कश्मीर को देश से जोड़ा है मोदी जी ने। और अनेक प्रकार के जो है टैक्सों से मुक्ति दिलाकर, सिर्फ एक टैक्स को लाकर, जीएसटी को लाकर जो है देश को एक टैक्स से जोड़ा है मोदी जी ने।
स्वच्छता अभियान को जो है, स्वच्छता अभियान को चालू करके देश को स्वच्छता से जोड़ा है मोदी जी ने। दूसरा, मेक इन इंडिया को जो है लॉन्च करके देश के युवकों को रोज़गार प्रोवाइड किया है, तो रोज़गार से मोदी जी ने देश के युवा, युवाओं को जोड़ा है। देश के लोगों को जो है देश प्रेम से जोड़ा उन्होंने, देशभक्ति उन्होंने सिखाई है दोस्तों। इसलिए मेरा मानना है दोस्तों, जिस देश को आ, दुनिया से मोदी जी ने जोड़ा है, तो वो अपनी सोशल मीडिया पे कुछ ऐसी बात अगर कहते हैं दोस्तों, तो उन्होंने कुछ ध्यान, उनके ध्यान में कुछ ऐसा, ऐसी चीज़ आई होगी, शायद वो कुछ दिनों के लिए ब्रेक लेना चाहते हो या फिर कुछ बड़ा होने वाला हो दोस्तों। अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोशल मीडिया छोड़ेंगे तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल छोड़ देंगे, कुछ तो ऐसा जो है लेकर आएँगे जिनसे वो जो है हमसे फिर से जुड़ेंगे, कुछ दूसरे रास्ते वो जो है खोजेंगे जिनसे हमसे फिर से जुड़ेंगे दोस्तों। घबराओ मत, कुछ ना कुछ बड़ा होने वाला है दोस्तों। तो दोस्तों इसका कारण पता चल गया है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी क्यों अलविदा कहना चाहते हैं सोशल सोशल मीडिया को। उन्होंने ट्वीट करके जानकारी दी है दोस्तों। मंगलवार को पीएम मोदी ने स्पेकुलेशन को एंड करते हुए कहा था, उन्होंने यह जानकारी दी, उनका social media account YouTube, Facebook, Twitter account जो है, इंस्टाग्राम अकाउंट जो है उनका, वो उन महिलाओं को जो है देना चाहते हैं एक दिन के लिए, जो महिलाएँ अपने काम से, अपने जीवन से हमारे देश के युवाओं को इंस्पायर करती है, हमारे देश की नई पीढ़ी को इंस्पायर कर रही है दोस्तों। उन्होंने जानकारी देते हुए कहा है दोस्तों, उनका सोशल मीडिया अकाउंट उन महिलाओं के द्वारा संभाला जाएगा जो हमें किसी न किसी तरह अपने काम व लाइफ से इंस्पायर करती है। ये उनका गिफ्ट है दोस्तों महिलाओं के लिए, देश की महिलाओं को ये उन्होंने गिफ्ट दिया है, अपना सोशल मीडिया अकाउंट उन्हें प्रोवाइड कर रहे हैं। क्योंकि दोस्तों ये जो है महिला दिवस गिफ्ट उनको जो है दिया गया है, संडे को महिला दिवस है, वीमेंस डे पे जो है गिफ्ट उन्हें प्रोवाइड किया गया है दोस्तों। उनका कहना है कि इन महिलाओं के जीवन से या फिर इनके काम के बारे में जानकारी से, ये जो जानकारी प्रोवाइड करेंगे सोशल मीडिया पे, लाखों लोगों को उनसे मोटिवेशन मिलेगा। तो दोस्तों ये डिसीज़न था नरेंद्र मोदी जी का, और ये जो है पहेली थी जिसका नरेंद्र मोदी जी ने ट्वीट किया था कि वो जो है सोशल मीडिया छोड़ना चाहते हैं। तो दोस्तों अभी तक यह क्लियर नहीं हो पाया है कि नरेंद्र मोदी जी है अपने सोशल मीडिया से कितने घंटों या कितने दिनों तक दूरी बनाए रखेंगे। वहीं पे कुछ लोगों का मानना यह भी है दोस्तों कि जो भारत है, जो इंडिया है, चाइना की तरह है, चाइना टाइप जो है इंडिजिनस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भी लॉन्च कर सकता है। अपना भारत का एक अपना नया सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भी जो है लॉन्च कर सकता है। वहीं कुछ लोगों का ऐसा मानना है दोस्तों। तो दोस्तों देखते हैं प्रधानमंत्री मोदी जी है क्या करते हैं, उम्मीद करते हैं कि कुछ अच्छा ही होगा। हमें हमारे प्रधानमंत्री पे पूरा विश्वास है दोस्तों कि प्रधानमंत्री जो है कुछ भी करेंगे, कुछ भी लॉन्च करेंगे, काफ़ी अच्छा ही लॉन्च करेंगे। तो दोस्तों, मेरी वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video.